लोक आस्था का पर्व छठ महापर्व का आज संझिया अर्घ है और मधुबनी नगर पालिका द्वारा किस प्रकार की तैयारी की गई है, इसकी पोल खोलती हुई कसेरा पोखर पर की गई पूर्व तैयारी के नाम पर सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्ति की गई है। आइए हम इसके संदर्भ में आपको विशेष जानकारी देते हैं। कसेरा पोखर पर पूर्व तैयारी के रूप में सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्ति के रूप में की गई कार्यों से दिख रही है। जगह जगह गंदगियों का अंबार भरा हुआ है, पोखर के चारों तरफ पानी भरी हुई है। तो ऐसे में किस प्रकार से छठ महापर्व मनाने के लिए व्रती एवं श्रद्धालु पहुंचेंगे? नगर पालिका भले ही बड़े बड़े दावे कर ले, लेकिन कसेरा पोखर पर जिस प्रकार की तैयारी पूर्व में की गई है उसकी पोल खुलती हुई दिख रही है। जहां आस्था के पर्व छठ महापर्व मनाने के लिए सैकड़ों लोग इस पोखर पर पहुंचेंगे तो देख सकते हैं कि इस पोखर पर किस प्रकार की गंदगी लगी हुई है। चारों तरफ पानी भरा हुआ है। कसेरा पोखर के साफ सफाई के नाम पर सिर्फ और सिर्फ लीपा पोती हुई है। जहां आप देखेंगे कि पोखर के चारों तरफ कीचड़ ही कीचड़ दिखाई दे रही है। न तो ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव किया गया है और न ही किसी प्रकार की साफ सुथराई की गई है। पता नहीं कैसे लोग यहां आकर छठ पर्व मनाएंगे। मधुबनी नगर निगम कार्यालय द्वारा निर्देशित आदेश के आलोक में छठ पर्व के अवसर पर मधुबनी नगर निगम क्षेत्र में अवस्थित पोखरों पर सुचारू रूप से पर्व करने के दृष्टिकोण से पोखरों की सफाई कार्य हेतु स्वयंसेवी संस्थाओं को निर्देशित की गई थी। इस संबंध में दिनांक 25/10/2021 के संध्या में माननीय जिला पदाधिकारी मधुबनी सह प्रशासक नगर निगम की अध्यक्षता में दीपावली एवं छठ में सफाई हेतु बैठक हुई थी, जिसमें Messrs Rathore and Vishwajit infra developers private limited के प्रतिनिधि भी उपस्थित थे। उक्त बैठक के आलोक में संबंधित एजेंसी के द्वारा सफाई करने के क्रम में अनुश्रवण हेतु निगम कर्मियों को प्रतिनियुक्त की गई है। तो आप समझ सकते हैं कि मधुबनी नगर पालिका द्वारा छठ पर्व को लेकर के किस प्रकार की साफ सफाई की गई है कसेरा पोखर पर। कसेरा पोखर पर की गई साफ सुथरा को लेकर के आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएंगे। साथ में हमारे चैनल Mithila Dastak को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।